अगर आप भी एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, तो एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका आपके अपने YouTube channel tech with IQ में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी लोगों ने वीडियो के थंबनेल में तो देख ही लिया होगा, आप किस तरीके से अपने CSC ID के माध्यम से किसी कस्टमर के लिए नया डिजिटल वोटर ID card केवल 5 मिनट में ऑर्डर करा सकते हैं। इसका कंप्लीट प्रोसेस हम आपको आज की इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको इस वाली वेबसाइट में आ जाना है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। आप सबसे पहले यहाँ पे साइन अप वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना एक यूजर अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे। यूजर अकाउंट क्रिएट करना यहाँ पे बहुत आसान है। यूजर आईडी बन जाने के बाद में आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर इंटर करके रिक्वेस्ट OTP इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। OTP यहाँ पे फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख पाएंगे आपकी आईडी सक्सेसफुली लॉगिन हो चुकी है। कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का डैशबोर्ड देखने को मिल जाता है। अगर आपको किसी कस्टमर के लिए उसका वोटर आईडी कार्ड डाउनलोड करना है तो आपको यहाँ पे साइड में ऑप्शन देखने को मिल जाता है ई एपिक डाउनलोड। आप इस वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं एक नया इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, एक ई एपिक नंबर का यानी कि वोटर आईडी कार्ड नंबर का और दूसरा रेफरेंस नंबर का। तो आपके पास दोनों में से कस्टमर का जो भी यहाँ पे अवेलेबल होगा आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद में एपिक नंबर यानी कि voter ID card number fill करेंगे। स्टेट सेलेक्ट करके सर्च वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके कस्टमर की डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। इसके बाद सेंड OTP इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। कस्टमर के वोटर आईडी कार्ड के साथ में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक OTP send की जाएगी। अब आपको OTP यहाँ पे फिल करनी होगी। इसके बाद में वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके यहाँ पे साइड में ऑप्शन देखने को मिल जाता है डाउनलोड ई एपिक का। आप इस वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके कस्टमर का यहाँ पे digital voter ID card successfully download हो चुका है। कुछ इस तरीके से आपको ये कार्ड देखने को मिल जाता है, जिसे आप अपने नज़दीकी कंप्यूटर शॉप से आसानी से प्रिंट आउट करा सकते हैं। तो इस तरीके से आप केवल 5 मिनट में डिजिटल वोटर आईडी कार्ड को ऑर्डर या फिर डाउनलोड करने का काम कर सकते हैं। आशा करूंगा आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं आपको फिर से किसी एक नई वीडियो के साथ।